तो अगर आपको shimla mirch खाना पसंद ना भी होना तो इसे खाने के बाद आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बहुत ही कमाल की रेसिपी है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो इसके लिए दोस्तों हमने यहाँ पे चार shimla mirch ले लिए हैं। इन shimla mirch को मैंने धो के अच्छे से पोंछ लिया था। अब shimla mirch को हम बीच से इस तरीके से बराबर भाग में दो हिस्सों में काट लेंगे। और जो shimla mirch आप लेके आए ना बाजार से, ध्यान रखिए दो तरह के shimla mirch आते हैं, एक लाइट ग्रीन और थोड़ी से डार्क ग्रीन। तो आप ये लाइट ग्रीन वाले ही लाइएगा। और देखिए काटने के बाद ये कितने सुंदर से लग रहे हैं, बिल्कुल फूल के जैसे। तो इसके जो बीज का पार्ट है ना, ये बीज वाला, वो भी आप चाहें तो हटा सकते हैं। मैंने थोड़ा थोड़ा निकाल दिया है और ऊपर की डंडियों का हिस्सा भी आप चाहें तो निकाल सकते हैं। अब हम यहाँ पे Stuffed Shimla Mirch बना रहे हैं, तो उसके लिए हम एक मसाला तैयार करेंगे। तो पैन में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल के गरम कर लेंगे। अब थोड़ी सी हम इसमें हींग, थोड़ा सा जीरा, थोड़ी सी राई और साथ ही में बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल दीजिए दो से तीन। फिर आठ से दस करी पत्ते डाल देंगे और फिर हम इसमें थोड़ा सा अदरक ग्रेट करके डाल देंगे। जब ये मसाले हल्के भून जाए तो हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को हल्का सा सुनहरा होने तक एक दो मिनट तक भून लीजिए। जब प्याज भून जाएगा तो हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और साथ ही में थोड़ा सा हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। फिर इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए और मसालों को बस कुछ सेकेंड के लिए भून लीजिए प्याज के साथ। अब इसमें डालना है हमें मैश किए हुए उबले हुए आलू। तो आलू को उबाल के हमने यहाँ पे मैश कर लिया था, करीबन पाँच से छः आलू लिए थे मीडियम साइज़ की। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए और आलू को मसालों के साथ अच्छे से मिला लीजिए। और हमारी ये बढ़िया सी shimla mirch के लिए स्टफिंग तैयार है। अब इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे और ये जो हमने shimla mirch को कट करके रखा है ना, इसके अंदर ही हमें ये आलू का मसाला स्टफ़ करना है। जब ये ठंडा हो जाए तो जितना हो सके आप इसके अंदर दबा दबा के अच्छे से आलू के मसाले को भर लीजिएगा। तो एक एक करके सारे shimla mirch के अंदर हमें ये आलू का मसाला भर लेना है और इस तरीके से हमने तैयार कर लिया है। अब इसको पकाना कैसे है चलिए देखते हैं। तो उसके लिए मैंने एक पैन गरम कर लिया है, थोड़ा सा तेल डाल देंगे और अच्छे से फैला लेंगे तेल को। अब एक एक करके सारी shimla mirch इसके अंदर डाल देंगे और दोनों साइड से हमें पकाना है। तो पहले एक साइड से पका लेते हैं। तो इसको ढक के दो तीन मिनट तक पका लीजिए और फिर हम ढक्कन हटा के इसके ऊपर थोड़े से पानी की छींटे डालेंगे, जैसे मैं दिखा रही हूँ आपको। तो बस एक दो चम्मच जितना हमें इसके ऊपर पानी की छींटे डालनी है, जिससे जो shimla mirch है ना अच्छे से स्टीम होके पक जाती है और बहुत ज़्यादा तेल नहीं लगता है इसको पकाने में। तो पूरे तीन चार मिनट आप इसको पका लीजिएगा एक तरफ से, फिर हम इसको पलट लेंगे और पलट के हम दूसरी साइड से भी दो तीन मिनट पका लेंगे। तो फ्लेम को हमें मीडियम टू लो पे रखना है और जब ये इस तरीके से एक तरफ से पक के एकदम कुरकुरा सा हो जाएगा ना, तो एकदम बढ़िया सा कलर आ जाएगा और ये पक के हमारा तैयार है। तो पानी डालने वाली ट्रिक आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो हमारी ये भरवा शिमला मिर्च की सब्ज़ी तैयार है। आप इसको इस तरीके से भी खा सकते हो या फिर आप इसको ग्रेवी में डाल के भी सब्ज़ी बना सकते हो। तो एक बार आप मेरे तरीके से ये शिमला मिर्च ज़रूर ट्राई करना, आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। और आप इस रेसिपी में हमें कितने नंबर देंगे एक से लेकर दस के बीच में, रेटिंग ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलते हैं आप सबसे एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.